Hey what is up pretty peoples, तो दोस्तों आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। तो वैसे ही फ़ोटो के पीछे जो है शेडो कैसे लानी है ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले पिक्स आर्ट में जाना होगा। पिक्स आर्ट जो बहुत ही पॉपुलर एप्लीकेशन है, जिसकी मदद से हम पिक्स जो है एडिट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है आपको नीचे एक प्लस का साइन दिख रहा होगा, तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं कि वहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जिस भी फ़ोटो को शेडो देनी है उस फ़ोटो को आपको सिलेक्ट करना है। ये फ़ोटो मैंने सिलेक्ट किया तो अभी जो है ये फ़ोटो आ गया है। अब जो है नीचे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शंस है, तो उन ऑप्शंस में आपको स्लाइड करके अब जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे फिट करके एक ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप फिट पे क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस अभी आ गया है। तो अभी जो है आपके आपको फ़ोटो को जो है बरा, बराबर सेंटर में यहाँ पे लाना है, ऊपर और नीचे थोड़ी थोड़ी जगह रखनी है ताकि शेडो का इफेक्ट हमें देते आए। अभी यहाँ पे हमने ऐसा उसे रख दिया है। अब जो है आप देख सकते हैं कि नीचे शेडो करके एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे यहाँ पे वो ऑप्शन है, तो शेडो करके ये ऑप्शन है, तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम शेडो पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं कि पीछे जो है शेडो आ गई है। तो अब जो है इसकी इंटेंसिटी हमें कम ज़्यादा करते आती है ब्लर के मदद से, पर उससे पहले जो है आपको पोजीशन चेंज कर लेनी है। तो आपको पोजीशन पे क्लिक करना है। आप नीचे देख सकते हैं कि एडजस्ट और पोजीशन दो ऑप्शंस है, तो पोजीशन पे आपको क्लिक करना है। पोजीशन पे क्लिक करने के बाद आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो पोजीशंस यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप हम हॉरिजॉन्टली उसे थोड़ा सा स्लाइड करते हैं। राइट साइड से अगर शेडो होगी तो बहुत ही अच्छा दिखेगा, और यहाँ पे हम थोड़ा सा उसे नीचे ला लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि ऐसी कुछ यहाँ पे ऐसी शेडो हमने रख दी है। और उसके बाद एडजस्ट में ब्लर इफेक्ट थोड़ा सा कम करना है और ओपेसिटी जो है आपको बढ़ा देनी है ताकि आपकी शेडो जो है वो और डार्कर हो जाए। तो अब जो है आप उसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्लाइड थोड़ा कर सकते हैं आगे पीछे, और ये थोड़ा हम ऐसे कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि बहुत ही परफेक्ट सी वो शेडो आ गई है। और इसके बाद जो है आपको ऊपर राइट टिक करना है और उसके बाद जो है आपको फ़ोटो सेव कर लेना है। तो दोस्तों इसी तरह के इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियोस हम लाते रहेंगे। तो तब तक के लिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक, और तब तक के लिए good bye and thank you.